गाय को हल्दी मिलाकर रोटी खिलाने से मिलते हैं ये सात चमत्कारी लाभ। हिंदू धर्म में गाय को मां का दर्जा दिया गया है। गाय को एक पवित्र पशु माना गया है, जिसमें देवी देवताओं का वास माना जाता है। गाय की पूजा करने और उसे खाना खिलाने से पुण्य की प्राप्ति होती है। इसी तरह से शास्त्रों में गाय को रोटी के साथ हल्दी खिलाना बहुत ही शुभ बताया गया है। आइए ज्योतिषाचार्य डॉ आरती दहिया जी से जाने गाय को हल्दी की रोटी खिलाने से क्या होता है। बृहस्पति होता है मजबूत। ज्योतिष शास्त्र में गाय का संबंध बृहस्पति ग्रह से है, जिसे अत्यंत शुभ ग्रह माना जाता है। गाय को हल्दी की रोटी खिलाने से जातक की कुंडली में बृहस्पति ग्रह मजबूत होता है। सौभाग्य में वृद्धि। गाय को हल्दी मिलाकर रोटी खिलाने से जातक के जीवन में खुशहाली आती है और उसके सौभाग्य में भी वृद्धि होने लगती है। उसके हर काम में उसे तरक्की मिलती है, सफलता मिलती है। अगर आपके जीवन में निराशा भर गई है और किसी काम में सफलता नहीं मिल पा रही है तो गाय को हल्दी वाली रोटी खिलाएं। इससे आपको जल्दी ही हर काम में सफलता मिलेगी। मंगल होता है मजबूत। हल्दी मंगल ग्रह का प्रतीक मानी जाती है। ऐसे में गाय को हल्दी वाली रोटी खिलाने से कुंडली में मंगल ग्रह मजबूत होता है, सकारात्मकता आती है। जीवन में निराशा भर जाए और हमेशा नकारात्मकता का एहसास होता है तो आपको गाय से जुड़ा यह उपाय आजमाना चाहिए। इस उपाय से आपके जीवन में सकारात्मकता भर जाएगी। माता लक्ष्मी होती है प्रसन्न। हिंदू मान्यताओं के अनुसार गाय में माता लक्ष्मी का वास होता है। ऐसे में गाय माता को हल्दी की रोटी खिलाने से माता लक्ष्मी भी प्रसन्न रहती हैं। धन की नहीं होगी कमी। यदि आपके जीवन में पैसों की तंगी चल रही है तो गाय को रोजाना हल्दी वाली रोटी खिलाएं। इससे आर्थिक स्थिति मजबूत होने लगेगी। गाय को हल्दी मिलाकर रोटी खिलाने से आपको भी ये लाभ मिल सकते हैं।